हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विजय और आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे Decorators की। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए Decorators क्या होते हैं हमारे, जैसे आपको नेम से ही समझ में आ रहा होगा, किसी चीज़ को डेकोरेट करना। अब देखिए आप एक गिफ्ट लेके आए, उसको आपको डेकोरेट करना है तो आपको उसको रैप करना पड़ेगा किसी गिफ्ट रैप में। इसी तरह से डेकोरेटर भी होते हैं। आपका एक फंक्शन होता है जिसके आप ऊपर या नीचे कोई और फंक्शनैलिटी ऐड करना चाहते हैं तो आप इसे डेकोरेटर का नाम देंगे। अब देखिए इसके दो तरीके हैं। एक तरीका तो ये है कि आप क्या करें, एक फंक्शन लें, उस फंक्शन को बनाएं और उस फंक्शन के अंदर आपको कोई जब नई वैल्यू, कोई फंक्शनैलिटी ऐड करनी है तो आप उस कोड के अंदर नए कोड को ऐड कर दें। लेकिन क्या हो जब आपको पुराना ही कोड चाहिए, तुम्हारा पुराना ही फंक्शन चाहिए और जो आपने नया कोड लिखा हो वो ना चाहिए। दूसरे केस में क्या करना पड़ेगा, आपको एक नया फंक्शन क्रिएट करना पड़ेगा जिसमें आप पुराने कोड भी रखेंगे और जो नया कोड है उसको भी रखना पड़ेगा। तो इसमें क्या होगा, आपका जो कोड होगा वो रिडंडेंट हो जाएगा, दोबारा दोबारा यूज़ होने लगेगा। तो इस प्रॉब्लम से बचने के लिए हम लोग डेकोरेटर का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर देखिए, इससे पहले वाली अगर वीडियो आपने नहीं देखी है तो वो ज़रूर देखिएगा। हमने वहाँ पर आपको बताया कि कैसे आप फंक्शन में फंक्शन डिफाइन करेंगे, फंक्शन के अंदर, और फंक्शन को एज अ आर्ग्यूमेंट कैसे पास कर सकते हैं और फंक्शन को एज अ वेरिएबल से कैसे कॉल कर सकते हैं। यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले एक फंक्शन बनाता हूँ जिसे मैं नेम देता हूँ gift decorator, gift underscore D C, ठीक है, शॉर्टकट में डेकोरेटर के लिए। और इसके अंदर मुझे क्या करना पड़ेगा, एक फंक्शन को पास करूँगा मैं अंदर, इसके अंदर, ठीक है, ओरिजिनल फंक्शन को। तो यहाँ पर लिखता हूँ मैं अपने फंक्शन। अब देखिए इसके अंदर मैं एक फंक्शन डिफाइन करता हूँ जिसे मैं नेम देता हूँ wrap, wrap underscore wrap the gift, ठीक है। आप कोई भी नेम दे सकते हैं, वो आपके ऊपर है। और इसके अंदर मैं क्या करना चाहता हूँ, एक प्रिंट करवाऊंगा कोई भी स्टेटमेंट, और उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, जो ओरिजिनल फंक्शन होगा हमारा, जो कि जिसको मैंने नेम दिया है F U N C func, इसको कॉल करेंगे। और यहाँ पर लिखता हूँ print extra code is added before, लिखते हैं before, before original, original function, ठीक है, ये मैंने लिखा। और यहाँ पर लिख देता हूँ एक्स्ट्रा कोड इज एडेड, यहाँ मैंने एड्स लिख दिया, एडेड लिख देते हैं इधर, added after original function, return कर देंगे हम जो हमारा रैप गिफ्ट है, रैप डॉट गिफ्ट, इसको रिटर्न कर देंगे। अब यहाँ पर मैं अपना जो फंक्शन है, जो कि हमारा गिफ्ट है, मेन गिफ्ट है, उसको डिफाइन कर लेता हूँ। यहाँ पर लिखूंगा function gift underscore need decoration, जो कि क्या कर रहा है, सिर्फ प्रिंट करवा रहा है आई नीड रैपिंग।
अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले अपने जो फंक्शन है उसको कॉल कर लेंगे गिफ्ट वाले को, गिफ्ट नीड रेगुलेटर, इसको मैंने कॉल कर लिया, सेव करता हूँ और रन करता हूँ। पहले देखते हैं आउटपुट क्या आ रहा है। आउटपुट हमारा है आई नीड रैपिंग, क्योंकि मैंने gift dot need gift need decorator को कॉल किया तो इसने प्रिंट करके दे दिया आई नीड रैपिंग। अब देखिए, अब यहाँ पर मैं एक वेरिएबल लेता हूँ जिसे मैं नेम देता हूँ डेकोरेटेड अंडरस्कोर फंक्शन, ठीक है, ये वेरिएबल का नेम है, आप कोई भी दे सकते हैं। अब इसके अंदर मैं क्या कर रहा हूँ, अपने फंक्शन को पास कर रहा हूँ जो कि हमारा गिफ्ट डेक है, इसके अंदर पास करूँगा इसको, और इसके अंदर वैल्यू क्या पास कर रहा हूँ मैं यहाँ पर गिफ्ट नीड डेकोरेटर को पास कर रहा हूँ। तो देखिए हो क्या रहा है, एक वेरिएबल लिया मैंने, उसके अंदर मैं क्या कर रहा हूँ, जो हमारा फंक्शन है, ठीक है, गिफ्ट डेक, इसके अंदर जो आर्ग्यूमेंट के तौर पर मैं किसको भेज रहा हूँ, गिफ्ट नीड डेकोरेटर फंक्शन को भेज रहा हूँ, ठीक है। अब देखिए फिर मैं क्या करूँगा, यहाँ पर जो हमारा डेकोरेटेड फंक्शन होगा उसको कॉल करना पड़ेगा मुझे। सेव करता हूँ इसको और रन करूँगा इसको यहाँ पर। तो आप देखेंगे सबसे पहले क्या हुआ आया हमारा, तो ये चला गिफ्ट नीड डेकोरेटर, ठीक है, तो यहाँ पर लिखा हुआ आई नीड रैपिंग, फिर डेकोरेटेड फंक्शन गिफ्ट डेकोरेटेड, और यहाँ ही पास हुआ डेकोरेटेड फंक्शन जब कॉल हुआ तो उसने क्या करा, गिफ्ट डेकोरेटर लिया, ठीक है, इसको चलाया, इसके अंदर गिफ्ट नीड डेकोरेटर को पास किया फंक्शन के नेम पे। फिर यहाँ पर रैप जो गिफ्ट था उसने क्या करा, प्रिंट कर दिया extra code added before the original function और आफ्टर द ओरिजिनल फंक्शन. तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लिखा है extra code is added before the original function और आई नीड रैपिंग, क्योंकि जो हमारा फंक्शन था आई नीड रैपिंग वाला, उसके बाद extra code is after the function. यहाँ पर मैंने आपको ये बताया कि डेकोरेटर काम कैसे कर रहा है। अब इसको लिखेंगे कैसे वो देखते हैं, इसको कमेंट कर लेता हूँ मैं। यहाँ पर देखिए मैं सबसे पहले क्या करूँगा, सबसे पहले यहाँ पर लिखूंगा मैं एट द रेट, और यहाँ पर जो भी हमारा डेकोरेटर का नाम होगा, डेकोरेटर का नाम क्या है, गिफ्ट डेक, ये लिखा है, तो यहाँ पर लिखूंगा गिफ्ट डेक, ठीक है, ये हमारा डेकोरेटर का नाम है। उसके बाद मैं क्या करूँगा, फंक्शन को डिफाइन करूँगा। यहाँ पर लिखूंगा डेफ गिफ्ट नीड डेकोरेटर था, इसको भी मैं यहाँ से पहले कमेंट कर लेता हूँ, ठीक है, इसी को कॉपी कर लूँगा और यहाँ पर इसको पेस्ट कर लूँगा, ठीक है, इसको यहाँ से हटा देते हैं। तो यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है, पहले सबसे पहले एक सिंबल लगाया जो कि डेकोरेटर का सिंबल था, उसमें बताया मैंने कि डेकोरेटर कौन सा है, ये हमारा गेट डेकोरेटर है गिफ्ट टैग, ठीक है, ये हमारा डेकोरेटर है। उसके बाद मैंने फंक्शन का नेम दिया, फंक्शन का नेम क्या था, गिफ्ट नीड डेकोरेटर, ठीक है, और जो प्रिंट क्या कर रहा था, आई नीड रैपिंग, ये हमारी प्रिंट कर रहा था। जब मैं लिखूंगा यहाँ पर गिफ्ट नीड डेकोरेटर, इसको जब मैं कॉल करूँगा इस तरीके से, सेव करता हूँ, इसको रन करूँगा, तो यहाँ पर देखिए जो पहले ही आउटपुट आया, इससे जो आउटपुट आ रहा था वही चीज़ हमारे इससे भी सेम आउटपुट आ रहा है। Extra code is added before the original function, I need wrapping, extra code is added after the original function, ठीक है। यहाँ पर अब देखिए जो हमारा ये कोड लिखा है ये हमारा डेकोरेटर है। अगर मैं फंक्शनैलिटी को ऐड कराना चाहता हूँ, अगर मैं ये आउटपुट में दिखाना चाहता हूँ कि extra code needed before the original function लिखा हुआ आए, तो मैं इसको यहाँ पर ऐसे ही रहने दूंगा, वरना मैं इसको कमेंट कर दूंगा। सिंपल इसको रन किया जब मैंने तो I need wrapping आया। तो यहाँ पर देखिए मुझे सिर्फ एक लाइन का कोड लिखना है at the rate gift deck इस तरीके से, और इसको कमेंट कर दूंगा तो डेकोरेटर हमारा चलेगा, नहीं करूँगा कमेंट तो ये हमारा डेकोरेट करेगा। तो इस तरह से आप समझ गए होंगे कि डेकोरेटर कैसे काम करते हैं, उनको कैसे क्रिएट किया जाता है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम तीनों जगह फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और हमारी प्लेलिस्ट को जरूर चेक कीजिए फ्रेंड्स, क्योंकि वहाँ पर हमने डिफरेंट डिफरेंट फ्रेमवर्क्स और प्रोग्रामिंग लैंग्वेज पर वीडियो बना रखी है, जिसे देख के आप अपनी नॉलेज को बहुत ज़्यादा इंक्रीज कर सकते हैं। Thank you watching, good bye, take care.